दोस्तों नमस्कार ये हमागदुशन फॉर सिबिल सर्विशेज मैं अनुराग शौधरी दोस्तों भारती इतिहास के महत्वण प्रशनों के अध्यन के क्रम में इस वेडियो में प्रस्तुत है प्राचीन भारत के इतिहास के अंतरगत मौरियोत्तर काल से संबंधित महत्वण प्रशनों का भागेग जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ही उप्योगी है तो आईए शुरू करते हैं प्राचीन भारत के इतिहास के अंतरगत मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्तोपूर प्रश्ण पहला प्रश्ण है निमन लिखित में से क्या इसा की प्रथम सदी के आसपास विक्सित मथुरा कला शाला में मौर्ति कला के लिए प्रियुक्त होता था आपसन है संग मर्मर, सिलेट पथर, ग्रेनाइट या लाल बलुवा पथर तो सही उतर लाल बलुवा पथर दोस्तूं ईसा की प्रथम सदी के आसपास विक्सित मतुरा कला साला में मतुरा के कलाकारों ने जो मूर्तियां बनाई या भवन निर्मार किये उनके लिए उन्होंने एक विशेश प्रकार के लाल चित्तेदार पत्थर काम मिलाया इसकी प्राप्ति रूपवास टंकपूर और फतेपूर सीकरी की खानों में होती है और मूर्ति गढ़ने की द्रिष्टी से ये पत्थर परियाप्त मृद्ध होता है अगला प्रशन है निम्नलिखित में से किस विद्ध्वान का विचार है कि ब्राम्हर समुदाय का असंतोस मौरे सामराजी के पतन का कारण बना आपसन है B.N. मुकरजी, रो मिला थापर, हर प्रसाद शास्त्री या H.C. राय चावधरी तो सही उत्तर हर प्रसाद शास्त्री प्रसिद विद्वान हर प्रसाद शास्त्री ने अशोक की धार्मिक नीदी को मौरे सामराजी के पतन का प्रमुक कारण माना है उनके अनुसार अशोक की धार्मिक नेधि पॉध्धों के पक्षमित थी जो ब्रामठों के विशे सधिकारों और उनकी सामाजिक स्रेश्टता के इस्थिती पर कुठारा घार्त करती थी अगला है कि विमकड फिसेस के सिक्कों पर किस हिंदू देवता का अंकन किया गया है तो उत्तर है शिव का विमकट फिसेस ने स्वण और तांबे की सिक्के चलाये थे इसके सिक्कों पर शिव त्रिसूल और नंदी की आकरितियों का आंकन मिलता है इसने माहेश्वर नाम को बाधी धारण किया था अगला प्रशन है निमनलिखित अभिलेखों में किसमे सार्थवाह शब्द प्रियुक्त हुआ है आपको बताना है आपसन है इलाहबाद अस्तंभ लेख मतुरास्तंभ लेख मान कुमर लेख या दामोदर पूर तामर पत्र लेख तो सही उत्तर दामोदर पूर तामर पत्र ल काल में था अगले प्रश्ण पर आते हैं मतुरा से प्राप्त खड़ी मुद्रा की आदम कद प्रतिमा संबंधित है किस काल से तो सही उत्तर कुशार काल से मतुरा के शिल्पी यक्ष तथनाग की सुन्दर मुर्तियं बनाने में अत्यंत निपूर्थ है अगला प्रश्ण है किस राजवन्स के सासकों ने सीसे के सिक्के चलाए थे तो आप जान लीजिए ये थे सातवाहन वंस दूस्तों सातवाहन राजवन्स के सासकों ने सीसे के सिक्के चलाए थे हिंद यवन शासक इस ट्रेटो दुती ने सीसे के सिक्के चलाए थे अगला प्रश्ण है निम्नलिखित में से किस भासा में खारवेल का हाथी गुम्फा लेख उतकेड है आपसन है प्राकृत पाली संस्कृत या कोई नहीं तो सही उत्तर प्राकृत में कलिंग के चे दिवन्स के सबसे प्रतापे शासक खारवेल का हाथी गुमभा अभिलेख है इसके विशे में जानकारे का प्रमुक्स रोतिय अभिलेख है और ये लेख प्राकृत भासा में है और प्राचीन भारती इतिहास के लिए इसका बहुत अधिक महत्व है अगला प्रशन है अपने वाहन व्रिसव के साथ शिव का मूर्त रूप में अंकन सबसे पहले किसके सिक्कों पर मिलता है तो सही उत्तर आपका हो जाएगा विमकड़ फिसेस आपसन ए दूस्तूं विमकड़ फिसेस के सिक्कों पर शिव नंदी और तेशूल की आकरेतिया मिल भिच्छु नाग सेन से प्रभावित हुआ था आपसन है कनिस्क, हुविष्क, वासुदेव या मिनेंडर तो सही उत्तर है मिनेंडर दूस्तूं याद रखेगा बौध भिच्छु नाग सेन से शासक मिनांडर प्रभावित हुआ था और मिनांडर और उसके पुत्र सार बेवस्थित कीजिए वाशुदेव नारायन भूमि पूत्र या और सुसर्मन तो नीचे दिये गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चैन करिये और इसमें आपको कड़ववंस के सासकों का मिलान करना है तो क्रम निरधारित करना है तो सबसे पहले वाशुदेव फिर भूमि पूत्र फिर नारायन और सुसर्मन आपसन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा अब देख सकते हैं कड़ववंस में कुल चार सासक हुए वाशुदेव भूमि पूत्र नारायन और सुसर्मन कडववंसी सासकों ने 45 वर्सों तक सासन किया वसुदेव इसवंस का संस्थापक था जिसने अंतिम सुंग नरेश देवभूत की हत्या करके सत्ता प्राप्त की थी सुसर्मा इसवंस का अंतिम शासक था जिसकी हत्या साथवाहन सासक सीमुक ने की थी पुराणों में कडववंस के शास्कों को सुंग भृत्य कहा गया है अगला प्रश्न है उस राजवंस का नाम क्या था जिसने हत्याकर सत्ता हत्याई और जिसका अंत भी हत्या के द्वारा हुआ था अप्सन है चोल, सुंग, कुशार या गुप्तवंस तो सही उत्तर सुंग वंस अंतिम मौरे सामराट ब्रिहदरत की हत्याकर के इसका सेनपती पुसिमित्र शुंग ने सुंग वंस की अस्थापना की थी अंतिम सुंग सासक देव भूति के मंत्री वाशु देव ने इसकी हत्या करके 75 इसापूर में कडव वंस की निव डाली थी दिव्यावदान में पुसिमित्र सुंग का चित्रन बहुद धर्म के संहरत के रूप में किया गया है और 13 वली की रशना 14 सदी के जैन लेखग मेरुतुंग ने की थी इस गरंथ में उजयने की सासकों की वंसावली दी गई है जिसमें पुसिमित्र का उलेख है और साथ वाहनों ने सबसे पहले जो है प्रथन सताब भी इस भी में भूमिदान की प्रथा आरंभ की थी अगला प्रशन है योग सुत्र के रचाइता कौन है तो उत्तर है महार सी पतंजली योग शुत्र योग दर्सन का मोल गरंथ है इसके रचाइता पतंजली है और पाड़नी की रशना अश्टा ध्याई है जो की संस्कृत ब्याकरण का गरंथ है अगला प्रशन है महाभास से की रचनाकार कौन है तो सही उत्तर महाभास से जो है ये पतंजली की रचना है महाभास से की रचनाकार पतंजली थे ये पुश्यमित्र सुंग के पुरोहित थे महाभासे से पता चलता है कि यवनों ने साकेत और माध्यमिका को रहुद डाला था अश्टत ध्याई की रश्नाकार पाढ़िनी है संध्याकार नंदी ने रामचरित और पद्मगुप्त ने नव सहसांक चरित की रश्ना की रामचरिस से बंगाल के पालवंस के शासन धर्म और ततकालिन समाज का ज्यान होता है मनु ने मनु स्मृति की रश्ना की महाकवी पंप ने विक्रमारजुन विजय और रन ने गदायुद्ध की रश्ना की वाकपती ने गौडव हो और बिल्हड ने विक्रमांक देवचरित नाम ग्रंथ की रश्ना की थी अगला प्रश्न है दो अस्वमेध यग्य किस ने संपन्न किया था तो सही उत्तर है पुष्यमित्र सुंग ने याद रखिएगा अयुद्ध्या की लेक से पता चलता है कि पुष्यमित्र ने दो अस्वमेध यग्य किया था इसे संपन्न कराने का स्रे पतंजली को है कालिदाश किरित मालविकाग्न मित्रम से एक अस्वमेध के बारे में जानकारे मिलती है इस संदर में कालिदास कहते हैं कि अस्वमेध यगे की रच्छा का भार पुशमित्र के पौत्र बशुमित्र ने ग्रहन किया था और पुशमित्र सुंग ने असोक कालिन साची के महास्तूप की काश्ट वेदिका के अस्थान पर पाशाण वेदिका निर्मित कराई थी और भ मनुस्मृति की रश्ना किस वंस के सासनकाल में हुई थी आपसन है मौरे वंस, साथवाहन वंस, सुंग वंस या कुशान वंस तो सही उत्तर सुंग वंस। इस्मृतियां हिंदु धर्म के कानूनी ग्रंथ हैं, इनका संकलन विभिन कालों में हुआ, मनुस्मृति की रश्नाम और युत्तर काल में सुंगवंस में हुई थी, मनुस्मृति के अनुसार इस्तरी धन पर माता के बाद पुत्रियों और उसके बाद बहुओं का अधिकार बिध्वाओं के लिए मुंडन पर्था का उलेक है, मनुस्मृति के भाशेकार में घाते थी, कल्लूक भट, गोविंद राज और भारुच थे, याग्यवलक ने बिध्वा को समस्त उत्राधिकारियों में पर्थमस्थान दिया है, याग्यवलक इस्मृति में इस्त्रियो नहीं माना जाता क्योंकि इसमें उन हिंदुों को पुन हिंदु धर्म में शामिल करने का विधान मिलता है, जिन्होंने मुस्लिम धर्म अपना लिया था, अगला प्रश्न है, निम्ण में से किस ग्रंथ में यूनानी आकरमण का उलेक है, और ये भी पता चलता है कि यूना आनी पाटल पुतर तक पहुँच गए हैं, तो सही उत्तर है गारगी संहिता, ये उन्हों के आकरमण का उलेक महाभाष गारगी संहिता और मालविकाग्न मित्र में है, लेकिन पाटल पुतर तक पहुँचने का उलेक केवल गारगी संहिता में है, गारगी संहिता की यूग इस ग्रंथ है महाभासे से पता चलता है कि यवनों ने साकेत और माध्यमिका यानि चित्वड को रौध दिया और मालविका अग्निमित्रम के नुसार अग्निमुत्र के पुत्र वशुमित्र ने सिंधु नदी के दाहिने किनारे पर यवनों को पराजित किया था अगला प्रश्ण है मालविका अग्निमित्रम नाटक में बिदिशा के सासक के रूप में वड़ित अग्निमित्र किस राजवन से संबंधित था तो सही उत्तर है अग्निमित्र सुंग वन्स से संबंधित था मालविका अग्निमित्रम नाटक में बिदिशा के सासक के रूप में वड़ित अग्निमित्र सुंग राजवन से संबंधित है ये महाकवी कालिदास का नाटक ग्रंथ है इसमें शुंग कालीन राजनैतिक गतविधियों का ज्यान प्राप्त होता है इसे पता चलता है कि अगला प्रशन है भागिलय की मुद्राएं कहां से प्राप्त हुए है आपको बताना है तो सही उत्तर नर्मदा घाटी से भागिलय की मुद्राएं माध्य प्रदेश की नर्मदा घाटी से प्राप्त हुए है ये पंच मार्क तांबे की मुद्रा पर बहल, पेड, सूरे और नदी का चित्र अंकित रहता था और अशोक की ब्राम्ही लिपी में शहर का नाम भागिले दाहिनी तरफ खुदा रहता था अगला है कि निम्न में से किस राजवन्स के सासकों के नाम मातरी सत्तात्मक हैं मौर्य, सुंग, कड़्व या सातवाहन तो सही उत्तर सातवाहन वन्स के सासकों के नाम मातरी सत्तात्मक हैं उत्तर भारत के आरे जनों के समाज में पिता का महतो माता से अधिक था, लेकिन सात वाहनों में हमें मातरी सत्तात्मक धाचे का आभास मिलता है, उनके राजाओं के नाम उनकी माताओं के नाम पर रखने की प्रथा थी, गौतमी पुत्र वासिष्टी पुत्र आधिनामों से असपश्ट है कि उनके समाज में माता की प्रतिष्ठा अधिक थी, रानियों ने स्वाधिकार पूर्वक बड़े बड़े धार्मिक दान किये और कई रानियों ने प्रतिशासक या रीजेंट के रूप में भी कारे किया था, पुराडों में किवल आंध्र सासन का उलेख है, स सात्वाहनों की राजकी भासा प्राकृत थी, और सभी अभिलेक इसी भासा में और ब्राम्ही लिप में लिखे गए हैं, अगला प्रश्ण है, सात्वाहन काल का सर्वस्रेष्ट सासक कौन था, तो सही उत्तर आपका हो जाएगा, गौत्मी पुत्र शातकाणी, गौत्मी प बल्सरी की नासिक प्रसस्ते और पुलुवामी के नासिक गुहलेक से इसकी सैनिक सफलताओं के विशह में सूशना मिलती है। अगला प्रश्न है सातवाहन सासक सातकारी प्रथम द्वारा अस्वमेध यग्य कराने का उल्लेक किस में मिलता है आपको बताना है। अस्वमेध यग्य तथा राजसु यग्यों का अनुष्ठान कराया था। अस्वमेध यग्य के बाद उसने अपनी पत्नी के नाम पर रजत मुद्राएं उतकीड कराई थी। नाग निका का नाना घाट का अभिलेक महराष्ठ के पूना जिले में इस्थित है और सात काड़ी पर्थम प्रारंभिक सातवाहन नरेसों में सबसे महान था। अगला प्रश्ण है सातवाहनों को आंध्र भृत्य कहकर भी संबोधित किया गया है किसमें। सातवाहन इतिहास के लिए मत्स और वायू पुराण विशेस रूप से उप्योगी हैं। पुराणों में सातवाहन वंस के कुल तीस राजाओं के नाम मिलते हैं जिन्होंने लगभग चार सताब्दियों तक शासन किया था। अगला प्रश्ण है निम्नांकित में से किस राजा ने वर्ड संकरता की प्रथा को समाप्त करने का दावा किया है। आपसन है गौतमी पुत्र सातकाणी, खारवेल, पुष्य मित्र सुंग या प्रवर्सेन प्रथम तो सही उत्तर गौतमी पुत्र सातकाणी ने। नासिक प्रसष्ट में सातवाहन शासक गौतमी पुत्र सातकाणी को एक अद्विती ब्रामहर आगम निले वर्ड व्रवस्था का रक्षक और वर्ण संकरता की प्रथा को रोकने वाला कहा गया है। उसने सक्विजय के उपलक्ष में वेडा कटक नगर की अस्थापना की थी। इसका समकालीन समसासक सक्षासक जो है वो नहपान था। कलिंग के चेद या महमेग वाहन वंस के सासक खारवेल ने राजर सिब्रिधराज कलिंगा धिपतियादी उपाधिया धारन की सुंग सामराट पुषमित्र की सरवाधिक प्रचलित उपाधि सेनानी या सेनापति थे। प्रवर सेन पर्थम वाकाटक वंस का एक मातर शासक जिसने समराट की उपाध धारन की थे उसने चार अस्व मेधिय किये थे। अगला प्रश्न है निमने लिखित में से कौन सा सातवाहन सासक सको यवनों और पहलों के संहार करता के रूप में जाना जाता है। आपसन है हाल, सीमुक, सातकाडी पर्थम या गौतमी पुत्र सा पुलुवामी के नाशिक लेख में गौतमे पुत्र सातकाडी को सक, यवन और पहलों का बिनास करने वाला, छहरात कुल का उन्मूलन करने वाला और सातवाहन कुल की पृतिष्ठा को पुनः अस्थापित गौतमे पुत्र तथा यगिसरी ने नासिक में एक-एक बिहार ब और पहलों के विशे में जानकारी के महतपूर्ण स्रोत नहीं है नाशिक गुहा लेक, जुनार का गुहा लेक, तक्थे बाही का लेक या सुई विहार का लेक तो सही उत्तर सुई विहार लेक सुई बिहार बहावलपुर का अभिलेक सको और पहलों के विश्य में जानकारी का सरोत नहीं है सुई बिहार अभिलेक सिंध छेतर के कनिस्क के अधीन होने का संकेत देता है और राजतरंगडी से घ्यात होता है कि कश्मीर कनिस्क के सामराज्य का एकँग था यहां उसने कनिश्क पुर्णगर के अस्थापना की थी और एक अस्तम्भ भी खड़ा कराया था जो आज भी उसके नाम से विख्यात है अगला प्रश्न है यवनों का साकेत और माध्यमिका पर आकरमत वड़ित है किस गरंथ में आपको बताना है तो सही उत्तर युग पुराण और महाभासे में पुष्यमित्र सुंग के समय हुए यवन आकरमन का उलेक गारगी संहिता मालविकागन मित्रम और पतंजली कृत महाभासे में हुआ है गारगी संहिता की युग पुराण अध्याय में वडित है कि यवन, साकेत, पांचाल और मतुरा को जीतते हुए कुसुम उध्वस तक आ गए थे पतंजली के महाभासे के अनुसार यवनों ने साकेत और माध्यमिका को रौध डाला था कालिदास की रशना मालविकागन मित्रम के अनुसार अगन मित्र के पुत्र वशुमित्र ने सिंधु नदी के दाएं किनारे पर यवनों को हराया था अगला प्रश्ण है बहुत ही महत्पूर्ण है गौतमी पुत्र साथकाणी के राज चिन्ह से युक्त मुद्राओं वाला शक सासक कौन था तो सही उत्तर नहपान जो की छहरात वंस का था लगभग 119 से 125 इसवी तक राजी किया वो साथ वहन नरेश गौतमी पुत्र साथकाणी द्वरा पराजित हुआ और मार डाला गया जोगल थंबी से प्राप्त नहपान के बहु संख्यक सिक्के गौतमी पुत्र साथकाणी द्वरा पुनरंकित किये गये हैं इससे ऐसा प्रतित होता है कि गौतमी पुत्र ने नहपान के जोगल थंबी इ अगला प्रश्ण है गौतमी पुत्र सातकाडी की मा कौन थी आपको बताना है तो सही उत्तर है गौतमी साथ वाहन सासक गौत्मी पुत्र साथकाडी की माता का नाम गौत्मी बलसरी था गौत्मी पुत्र साथकाडी के विश्य में जानकारी का मुखिसरोत नासिक प्रसस्ती है जिसे उसकी माता ने वासिष्टी पुत्र पुलुवामी के सासनकाल में उद्गेड कराया था उसने अपने शासनकाल के अंतिम दिनों में अपनी माता के सासन किया और देखिए सुभध रांगी मौरे सामराट अशोक की माता और विंदुसार की पत्नी थी अगला प्रश्ण है सक कारदमम सासकों में सरवाधिक प्रशिद्ध सासक था कौन तो सही उत्तर रुद्रधामा सक कारदमम सासकों में सरवाधिक प्रशिद्य सासक चश्टन का पोत्र रुद्रदामन या रुद्रदामा था वो भारत में शासन करने वाले शक सासकों में सरवाधिक शक्तिसाली और महत्वपूर्ण था जूनागण गिरनार से 150 इसवी का प्रसष्टि की रूप में एक अभिलेख मिला है जिसमें उसकी बीजियों व्यक्तिगत और कृत्तित्तों का विवरण मिलता है जूनागण हभिलेक के अनुसार सभी जातियों के लोगों ने रुद्रदामन को अपना रच्छक चुना और उसने महाचहत्रप की उपाज धारण की चश्टन कार्दमक वंस का संस्थापक था अगला प्रश्ण है गाथा सब्त सती नामक प्राकृत साहित्य का लेखक राजा कौन था आपको बताना है बहुत ही महत्तपून प्रश्ण है ये कि गाथा सब्त सती नामक प्राकृत साहित्य का लेखक कौन था तो सही उत्तर है हाल अगला प्रशनह है गिर्नार सिलालेक संबंधित है किस से आपको बताना है तो सही उत्तर गिर्नार सिलालेक रुद्रदामन से संबंधित है सक संबत 72 या 150 इस्वी में जूनागण गिर्नार से रुद्रदामन का एक अभिलेक प्राप्त हुआ है ये प्रसस्ति के रूप में है इससे उसकी विजियों, कृत्रितों और व्यक्तितों का विबरण मिलता है पारिनी ने यौधे यानि पूर्वी पंजाब में इस्थित को आयुध जीवी संग यानि सस्तरों के सहारे जीवित रहने वाला कहा है वासिष्टी पुत्र पुलुवामी को दक्षिडा पथेस्वर कहा गया है पुराडों में इसका नाम पुलोमा मिलता है और भारत में शक राजा अपने आपको छत्रप कहते थे आप जान लीजिए अगला प्रश्ण है निम्नलिखित में से किसने बेस नगर में गरूण अस्तंभ बनवाया था तो सही उत्तर है गरूण अस्तंभ हेलियोडोरस के द्वारा बनवाया गया था एंटियाल केट्स ने सुंग सासक भागभद्र के विदिशा या बेस नगर इस्तित दरबार में एक राजदूत हेलियोडोरस को भेजा उसने विदिशा में एक गरूण अस्तंभ अस्तापित किया और उस पर वासुदेव का नाम अंकित करवाया इससे पता चलता है कि हेलियोडोरस ने सुंग भागवत धर्म अपना लिया था युक्रेटाइट्स वंस का सबसे परतापिशासक एंटियाल केट्स था और डेमेट्रियस वंस का सबसे परतापिशासक मिनांडर था हिंद यवन संपर्क के करण कला की एक नभीन शैली होले निष्टिक कला का जन्म हुआ था अगला प्रश्न है निम्नलिखित राजदूतों में से किसने भागवत की उपाध धारण की थी तो सही उत्तर हेलियोडोरस ने बहुत ही महत्तोपून प्रश्न है दोस्तों याद रखिएगा भागवत धर्म से संबध प्रथम उपलब्ध प्रास्तर इसमारक बिदिशा का गरुड अस्तंब है इसे पता चलता है कि तक्षसिला के यवन राजदूत हेलियोडोरस ने भागवत धर्म ग्रहन किया और इस अस्तंब की अस्थापना करवा कर उसकी पूजा की थी इस पर उतकीड लेख में हेलियोडोरस को भागवत और वासुदेव को देव देवस यानि देवताओं का देवता कहा गया है अगला प्रश्ण है बेस नगर गरुड अस्तंब लेख में किस राजजवर्स का उलेख है तो सही उत्तर राजजवर्स चवदय का बेस नगर या बिदिशा में गरुड अस्तंब लेख में राजवर्स चवदय का उलेख है इस अस्तंब के अस्थापना तक्षसिला के यवन सासक एंटियाल केट्स की राजदूत हेलियोडोरस ने किया था हेलियोडोरस सुंग वन्स की नवेशासक भाग भद्र का समकालीन था हेलियोडोरस का बेस नगर या बिदिशा अस्तंब लेख भगवान वासुदेव को समर्पित है उसने बिदिशा में विश्नु मंदिर की भी अस्थापना की थे अगला प्रश्न है शंक लिपी के लेख निम्नलिखित अस्थल के इस्तूप आउसेश से प्राप्त हुए हैं कहां से तो सही उत्तर है भरहुत से भरहुत अस्तूप मध्यपरदेश में सतना नामक अस्थान पर इस्थित था इस महत्पोड अस्थल की खोश सबसे पहले अलेकजेंडर कनिंगम ने 1873 में की थी ये इस्तूप सुंग कालीन है और अब इसके किवला उसेशी भी दिमान है भरहुत अस्तूप भरतिकला का उत्कृष्ट उदाहरण है जिसमें लोक जीवन, विश्वास और सांस्कृतिक परमपराओं का सरवाधिक सिल्पांकन किया गया है भरहुत के तोरर द्वार, बेदिकास्तंभ और सूचियों पर बिविध मनुरंजक्चित्र मिलते हैं भरहुत अस्तोप असे से शंक लिखपी के लेख भी प्राप्त हुए हैं अगला प्रश्न है, खारवेल के हाथी गुमफा अभिलेख में सिचाई विश्यक कार्यों का उल्लेख मिलता है किसका नंदों का, मौरियों का, सुंगों का या कड़वों का, तो सही उत्तर नंद का खारवेल के हाथी गुमफा अभिलेख से नंद राजा महा पदम नंद की कलिंग विजय सूचित होती है इसकी अनुसार नंद राजा जिनसेन की एक प्रतिमा उठा ले गया और उसने कलिंग में एक नहर का निर्माड कराया था मौरियोत्तर काल से संबंधित प्रश्णों के अध्यन का ये पहले भाग का लाष्ट कोशन है कि किस सासक के शासनकाल में सेंट थामस नामक इसाई भारत में इसाई धर्म के प्रचार के लिए आया था आपसन है गोंडो फरनीज, डेमेट्रियस, विमकडफसिस या कनिश्क तो सही उत्तर है गोंडो फरनीज दोस्तों गोंडो फरनीज का सासनकाल बीश से एकतालिस इसवी की प्रमुग घटना सेंट थामस नामक इसाई द्वारा भारत में इसाई धर्म का प्रचार करना था वो तमिल नाडु में मार डाला गया, इस प्रकार इसाई धर्म भारत में पहली सदी में आया और गोंडो फरनीज के सासनकाल का एक अभिलेख तक्थे बही पेशावर जीले में प्राप्त हुआ है पार्थियन राजाओं के सिक्कों पर घ्रमिय यानि धार्मे को पाधि उतकेड मिलती है ध्रमिय और भारत में पार्थियन सामराज का वास्तविक संस्थापक मित्रे आगे जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है आप इन प्रशनों को अच्छे से तयार कर लीजिए वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस चैनल मागदशन फॉर सिविल सर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार